हेलो फ्रेंड्स, आज हम English सेक्शन के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो 24 जुलाई को हमारा एग्जाम हुआ था इवनिंग शिफ्ट में, उस पेपर के। पहला क्वेश्चन हम देखते हैं। पहले क्वेश्चन में कह रहा है सेलेक्ट द वर्ड, यानी हमें वो वर्ड सेलेक्ट करना है that is not an antonym of the another word by way of adding a prefix. यानी इसका कहने का मतलब ये है प्रीफिक्स को ऐड करने के बाद हमारा जो मेन वर्ड है, जो हमारा मेन वर्ड है उसका एंटोनिम नहीं होता, हमें वो वर्ड सेलेक्ट करना है। जैसे हमारा इनसिंसियर दिया हुआ है तो इनसिंसियर प्रीफिक्स लगा हुआ है इन, तो क्या हो जाएगा इसका, इसका जो विदाउट प्रीफिक्स वर्ड हो जाएगा सिंसियर। तो हमें बताना है कि हमें वो, वो वर्ड सेलेक्ट करना है जो इसका एंटोनिम्स नहीं होगा, ये एक दूसरे के एंटोनिम नहीं होंगे, कौन से में नहीं होंगे विदाउट प्रीफिक्स। तो क्या होता है इनसिंसियर का क्या मतलब होता है, इनसिंसियर का मतलब होता है निष्ठाहीन या झूठा, और सिंसियर का क्या मतलब होता है, अगर हम इसका प्रीफिक्स हटा दे तो उसका मतलब होता है सच्चा या ईमानदार। तो ये इसका एंटोनिम होता है, यानी इनसिंसियर का एंटोनिम क्या होता है, सिंसियर होता है, तो हमारा ये वर्ड नहीं है। ऐसे ही इनसफिशियंट, इनसफिशियंट का, अ, एंटोनिम होता है सफिशियंट, इनसफिशियंट का मतलब होता है अपर्याप्त और सफिशियंट का मतलब होता है पर्याप्त। सफिशियंट यानी जब इसका हम प्रीफिक्स हटा देंगे तो क्या हो जाएगा ये सफिशियंट, तो इसका होता है पर्याप्त। ये एक दूसरे के एंटोनिम्स होते हैं। ऐसे ही नेक्स्ट वर्ड है हमारा, यह है इन इनसेंसिबल। इनसेंसिबल का मतलब होता है असंवेदनशील। जब हम इसका प्रीफिक्स विदाउट प्रीफिक्स देखेंगे तो क्या हमारा मेन वर्ड है सेंसिबल। सेंसिबल क्या होता है, ये होता है संवेदनशील, तो ये भी इसका एंटोनिम्स है। अब ऐसी है हमारा इनस्क्राइब्ड, तो इन इनस्क्राइब्ड का क्या मतलब होता है, इसका मतलब होता है अंकित, अंकित किया हुआ या लिखा हुआ। और अगर हम इसका ये प्रीफिक्स हटाएंगे तो हो जाएगा एस्क्राइब्ड। एस्क्राइब्ड का मतलब होता है, जो हमारा वर्ड होता है एस्क्राइब्ड, एक्सक्राइब्ड का मतलब होता है लिपिक, लिपिक यानी लिखने वाला, इसका मतलब है लिखा हुआ इनस्क्राइब्ड का, और एक्सक्राइब्ड का क्या मतलब है लिपिक यानी लिखने वाला। तो ये इसका एंटोनिम नहीं है। ये क्या है, इसका एंटोनिम नहीं होता। अगर हम इसका इन हटा देंगे, I N prefix हटा देंगे तो इसका एंटोनिम नहीं आएगा। तो हमें यही बताना था कि कौन सा वर्ड है, तो हमारा कौन सा वर्ड है इनस्क्राइब्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें कह रहा है fill in the blanks with the most appropriate option. जो हमारा मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन है उसके अकॉर्डिंग हमें fill in the blanks fill करना है। तो इसमें दे रखा man is a rational animal with fill in the blanks desires. तो हमें बताना है कि किस तरह का इसमें क्या आना चाहिए, कैसी इच्छा है इंसान की, कैसी इच्छाओं वाला इंसान है। तो क्या है नंबर्ड, नंबर्ड का क्या मतलब होता है, नंबर्ड का मतलब होता है कई, ठीक है, संख्यात्मक। सेटिस्फैक्ट्री, सेटिस्फैक्ट्री का मतलब होता है संतुष्ट, संतोषजनक। तो संतोषजनक डिजायर्स तो इंसान की होती नहीं है ना। सेटिस्फैक्ट्री का क्या मतलब होता है, इसका मतलब होता है संतोषजनक। तो संतोषजनक तो इच्छा इंसान की होती नहीं, तो ये भी नहीं आएगा, नंबर्ड भी नहीं आएगा। नेक्स्ट हमारे देखते हैं ऑप्शन क्या है। नेक्स्ट ऑप्शन है हमारा यहाँ पे न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल का क्या मतलब होता है? न्यूमेरिकल का मतलब होता है संख्यात्मक। तो क्या इसके ये भी होनी, संख्यात्मक इच्छाएँ भी इंसान की नहीं होती। फिर होता है इनसेटिसेबल, तो ये क्या है? इनसेटिसेबल का मतलब होता है जो सेटिस्फाई ना हो, ठीक है, यानी तृप्त ना हो, अतृप्त। तो क्या होता है, इंसान की जो इच्छाएँ होती हैं वो इनसेटिसेबल होती हैं। तो इस पर ऑप्शन क्या आ जाएगा हमारा, फोर्थ ऑप्शन ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें कह रहा है select the sentence structure that is meaningful and grammatically correct. तो हमें बताना है जो भी ग्रामेटिकली करेक्ट है और मीनिंगफुल है वो हमें सेंटेंस अपना बताना है, यानी जो भी मीनिंगफुल है, अर्थपूर्ण है जो भी, और ग्रामेटिकली करेक्ट है। सबसे पहले पढ़ते हैं हम एक, इससे जब हम अपना एक सेंटेंस पढ़ेंगे उससे बेसिक पता चल जाएगा कि हमारा सेंटेंस क्या है, क्या कह रहा है। तो इसमें कह रहा है every citizen should work for the welfare of his, of his country, यानी प्रत्येक नागरिक को अपने देश के हित या कल्याण के लिए काम करना चाहिए। इसका मतलब ये है। तो अगर देखें तो ये हमारा बिल्कुल सेंटेंस जो है ग्रामेटिकली बिल्कुल ठीक है और मीनिंगफुल भी है, यानी every citizen should work for the welfare of his country. तो ये हमारा जो मीनिंगफुल है और ग्रामेटिकली भी करेक्ट है। ग्रामेटिकली करेक्ट कैसे है? शुड के बाद क्या आता है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म दी हुई है और बाकी पूरा सेंटेंस एक तरीके से, अ, मैनेजेबल है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट में क्या कह रहा है, the welfare of his country should work for every citizen. ये तो बिल्कुल ही वो अनमीनिंगफुल हो गया, ठीक है, इसका कोई अर्थ ही नहीं निकल रहा है, ये अनमीनिंगफुल है। ऐसे ही should work every country, every citizen for the welfare of his country, ये भी क्या है, अनमीनिंगफुल है। ऐसे ही हमारा फोर्थ भी अनमीनिंगफुल है। तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, फर्स्ट, फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। इसका मतलब है प्रत्येक नागरिक को अपने देश के हित के लिए काम करना चाहिए। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है select the most appropriate option to fill in the blanks, यानी फिल इन द ब्लैंक्स में मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन सेलेक्ट करना है। इसमें दे रखा है I am not familiar, I am not very familiar with the stock market. उसके बाद हमारा क्या है, फिल इन द ब्लैंक्स है। उसके बाद फिर दे रखा है कोमा दिया हुआ है। उसके बाद है फिर I don't have much money to invest, यानी ये कहना चाह रहा है मैं स्टॉक मार्केट के साथ ज़्यादा फैमिलियर नहीं हूँ, यानी मैं स्टॉक मार्केट के साथ ज़्यादा फैमिलियर नहीं हूँ। उसके बाद फिल इन द ब्लैंक्स है, फिर ये इसका मतलब है I don't have much money to invest, मेरे पास इन्वेस्ट करने के लिए ज़्यादा धन नहीं है। तो हमें बताना है कि कौन सा वर्ड ऐसा अप्रोप्रिएट वर्ड होगा जो इन दोनों सेंटेंसों को कंबाइन करेगा। तो देखते हैं इनके मीनिंग देखते हैं जो हमारे ऑप्शन दिए हुए हैं इनके। मोर ओवर, मोर ओवर का मतलब होता है इसके अलावा, इसके अलावा, इसके अलावा। ऐसे ही फाइनली, फाइनली का मतलब होता है आखिरकार। और हाउएवर का क्या मतलब होता है, इसका मतलब होता है फिर भी या जैसे भी। एज ए रिजल्ट का मतलब होता है एज ए रिजल्ट ही होता है। तो, तो इसमें क्या जाएगा, अगर हम देखते हैं तो फाइनली नहीं आ सकता, ठीक है, हाउएवर भी नहीं आ सकता, एज ए रिजल्ट भी नहीं आ सकता, तो क्या आएगा, मोर ओवर आएगा। मोर ओवर का मतलब होता है इसके अलावा। तो क्या सेंटेंस हो जाएगा हमारा, I am not very familiar with the stock market, मैं स्टॉक मार्केट के साथ ज़्यादा, अ, फैमिलियर नहीं हूँ। मोर ओवर, इसके अलावा I don't have much money to invest, और मेरे पास इन्वेस्ट करने के लिए भी ज़्यादा धन नहीं है। तो क्या हो जाएगा हमारा, मोर ओवर इसका ऑप्शन ठीक हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें कह रहा है select the sentence structure that is meaningful and grammatically correct, यानी हमें बताना है वो वाला सेंटेंस जो ग्रामेटिकली करेक्ट है और जिसका एक मीनिंगफुल अर्थ निकलता है, अर्थपूर्ण सेंटेंस जो है वो हमें बताना है। सबसे पहले देखते हैं, in Leh has been constructed a textile museum using Ladakhi architecture and material. इसका तो ये तो मतलब बिल्कुल ही अर्थपूर्ण नहीं है, इसका तो कोई अर्थ ही नहीं निकल रहा, कुछ से कुछ कहाँ क्या लिखा हुआ है कुछ पता नहीं इसमें। ऐसे ही फिर देखा है a Ladakhi architecture and materials in Leh has been constructed using textile material. ये भी क्या है, ये भी आ, बिल्कुल मीनिंगफुल नहीं है, इसका कोई मीनिंग नहीं निकलता। ऐसे ही है नेक्स्ट है हमारा, इसमें कह रहा है a textile museum in Leh has been constructed using Ladakhi architecture and material. तो इसका क्या मीनिंग होगा, इसका मीनिंग हो जाएगा लेह में टेक्सटाइल म्यूजियम लद्दाखी आर्किटेक्चर और मटेरियल से बनाया गया है। तो क्या है ये हमारा, ये मीनिंगफुल भी है और करेक्टली, ग्रामेटिकली करेक्ट भी सेंटेंस है हमारा। तो क्या ऑप्शन हो जाएगा हमारा, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें कह रहा है select the most appropriate antonym. Antonym बताना है यानी अपोजिट वर्ड बताना है, जो हमारा वर्ड दिया हुआ है ऑकवर्ड। ऑकवर्ड का क्या मतलब होता है, ऑकवर्ड होता है भद्दा, भद्दा। ऑकवर्ड का मतलब होता है भद्दा, हमें इसका एंटोनिम बताना है। अनस्किल्ड का मतलब होता है अकुशल, क्या होता है इसका, अकुशल। ऐसे ही अगर हम देखेंगे इरिटेबल का मतलब होता है जो क्या चिड़चिड़ा होता है, जैसे इरिटेबल बोलते हैं जो इरिटेट करता है, चिड़चिड़ा। ऐसी पेनफुल, पेनफुल का मतलब होता है दुखदाय, ठीक है, दुखद जो पेनफुल होता है। और ग्रेसफुल का मतलब होता है सुंदर या आकर्षक। तो एंटोनिम बताना था, इसका मतलब था भद्दा, तो भद्दे का क्या हो जाएगा, सुंदर या फिर आकर्षक। तो इसका एंटोनिम हो जाएगा हमारा ग्रेसफुल। ऑकवर्ड का एंटोनिम होता है ग्रेसफुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें कह रहा है select the sentence structure that is meaningful and grammatically correct. यानी तीन क्वेश्चन आए हैं इस पे, ग्रामेटिकली करेक्ट या फिर मीनिंगफुल सेंटेंस पे। इसका हम कैसे, अगर आपको रीडिंग एबिलिटी अच्छी है ना आपकी, आप न्यूज़पेपर पढ़ते हो डेली English का, तो इन क्वेश्चन को ईजिली आप क्वेश्चन को कर सकते हो, ठीक। तो इसमें कह रहा है, सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं, just after take off from Havana airport plumped into a field a Cuban airliner with 113 people on board. तो इसका तो कुछ मतलब ही नहीं हो रहा, ठीक है, यानी जो हमारा ये है इसका ये कह रहा है कि यही गिर गया अचानक, ठीक है, पूरा एयरपोर्ट ही गिर गया, ठीक है, तो ये क्या है, ये अनमीनिंगफुल है। ऐसे ही नेक्स्ट है हमारा, इसमें कह रहा है a Cuban airliner take off from Havana airport with just after, ठीक है, 113 पीपल ऑन बोर्ड। इसका भी कोई मतलब नहीं है, क्या मतलब, आ, इसका कहने का मतलब है एक क्यूबन एयरलाइनर ने टेक ऑफ किया हवाना से जस्ट आफ्टर, मतलब एकदम जैसे कि एक तेरह, एक सौ तेरह लोग जो है ऑन बोर्ड थे अचानक गिरने के, तो क्या है ये भी मीनिंगफुल नहीं है। नेक्स्ट है हमारा, इसमें कह रहा है a Cuban airliner with 113 people on board Plummeted into a field just after take off from Havana airport. तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है आ, एक जो क्यूबन एयरलाइनर था वो 113 लोगों के साथ अचानक गिर गया एक किसी फील्ड में एकदम से, जैसे ही उसने टेक ऑफ किया हवाना एयरपोर्ट से। तो इसका मतलब है हमारा, इसका मतलब ये हो जाएगा। तो ये हमारा क्या है, मीनिंगफुल भी है और ग्रामेटिकली करेक्ट भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें देखते हैं, इसमें कह रहा है select the most appropriate option fill in the blanks. हमें फिल इन द ब्लैंक्स करना, भरना है अपने मोस्ट अप्रोप्रिएट वर्ड से। यहाँ पे क्या आएगा, तो सबसे पहले देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन में कह रहा है have you told the newspaper man not to deliver the newspaper for the next two weeks. यानी ये कह रहा है क्या तुमने अगले द, अगले दो वीक्स तक न्यूज़पेपर नहीं देने के लिए न्यूज़पेपर वाले को कह दिया है। ठीक है, तो रिप्लाई करता है नेक्स्ट में, वो, वो कहता है I fill in the blanks the newspaper man just two days before we leave. यानी वो कहने का मतलब है, वो कहना चाह रहा है क्या मैं अपने जाने से केवल दो दिन पहले न्यूज़पेपर वाले से कहूँगा। तो क्या हो जाएगा इसमें, क्या आना चाहिए, will tell, यानी वो कहेगा, इन फ्यूचर कहेगा, तो क्या आ जाएगा यहाँ पे, will tell आना चाहिए। तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा सेकंड ऑप्शन ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा, इसमें कह रहा है फिल इन द ब्लैंक्स बताना है अप्रोप्रिएट ऑप्शन के साथ। तो सेंटेंस है हमारा his friends was surprised to hear him say that he was fill in the blanks even in a crowd. यानी जो सेंटेंस है हमारा, अगर उसका हम हिंदी ट्रांसलेशन देखें तो क्या आएगा, उसका फ्रेंड्स उसे सुनकर चकित था कि वह भीड़ में भी तन्हा था, अकेला था या तन्हा था। तो क्या आना चाहिए यहाँ पे, एलोन आना चाहिए। ठीक है, अगर हम इसका मीनिंग वर्ड देखेंगे तो एलोन, लोन का मत, एलोन का मतलब भी अकेला होता है और लोन का मतलब भी अकेला होता है। एलोन जो होता है वो हमारा एडवर्ब होता है, एलोन हमारा एडवर्ब होता है और लोन हमारा एडजेक्टिव होता है, एडजेक्टिव। तो लोन जो है ये नाउन से पहले आएगा, किससे पहले आएगा, नाउन से पहले। और ये हमारा एडवर्ब क्या होता है, ये वर्ब के बाद आता है। ठीक है, वर्ब को क्वालिफाई करता है। तो क्या यहाँ नाउन है नहीं, तो क्या हमारा लोन आ नहीं सकता, तो क्या आएगा यहाँ पे, एलोन आएगा। तो इसलिए हमारा ऑप्शन ठीक हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें दे रखा है select the option that gives the most appropriate meaning of the underline idiom in the given context. यानी जो ईडियम दी हुई है हमारी, उसका हमें मीनिंग बताना है। तो ईडियम क्या है हमारी, made up his mind. Made up his mind का मतलब होता है दृढ़ निश्चय करना। एक बार सेंटेंस पढ़ लेते हैं हम। Mister Bajaj made up his mind to retire at the age of seventeen from active business. यानी उसने दृढ़ निश्चय कर लिया, निर्धारित कर लिया, तो क्या जाएगा इसका, इसका आता है डिटरमाइंड। डिटरमाइंड का मतलब होता है निर्धारित करना या दृढ़ निश्चय करना। ठीक है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा हमारा फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक हो जाएगा, मेड अप his mind का डिटरमाइंड। नेक्स्ट है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें कह रहा है Select the most appropriate option to fill in the blanks, यानी फिल इन द ब्लैंक्स का एक क्वेश्चन है ये। इसमें दे रखा है due to serious water pollution, गंभीर पानी प्रदूषण के कारण। फिर दे रखा है there is no fill in the blanks any aquatic species, फिर fill in the blanks the Yamuna in the Agra. ठीक है, तो इसका क्या मतलब होना चाहिए अगर हम एक सेंस निकालें तो इसका कहने का मतलब ये है क्या गंभीर पानी प्रदूषण के कारण आगरा में यमुना में जलीय जातियों का कोई संकेत नहीं है। तो क्या आना चाहिए, यहाँ आना चाहिए साइन ऑफ, ठीक है, यानी जलीय जातियों का संकेत। फिर इन द यमुना, क्या आना चाहिए, यमुना में, इन द यमुना, तो क्या आना चाहिए यहाँ पे ऑफ और इन आना चाहिए। ठीक है, टू और ऑफ नहीं आ सकता, फोर और ऑन नहीं आ सकता क्योंकि यहाँ इन आएगा यमुना में। ठीक है, तो यहाँ इसमें फोर नहीं आ सकता, ठीक है, के लिए नहीं है, के के लिए है, तो यहाँ फोर भी नहीं आ सकता, तो क्या आएगा यहाँ पे हमारा ऑफ और इन आएगा। तो क्या आएगा, ऑफ और इन। एक बार इसका सेंस और देख लेते हैं, हिंदी मीनिंग। इसमें कह रहा था गंभीर पानी प्रदूषण के कारण आगरा में यमुना में जलीय जातियों का कोई संकेत नहीं है, तो क्या आ जाएगा यहाँ पे ऑफ आ जाएगा, यहाँ पे इन आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें कह रहा है select the most appropriate option to fill in the blanks, यानी फिल इन द ब्लैंक्स दिया हुआ है, उसमें हमें मोस्ट अप्रोप्रिएट जो ऑप्शन है वो फिल करना है। इसमें दिख लिख रहा है fill in the blanks Sigara police station registered, fill in the blanks F I R against some unsocial elements for creating public nuisance. तो क्या होता है, ऐसे वर्ड जो होते हैं ना ये हमारे, ये आर्टिकल बेस्ड हुआ है, जिस तरीके जब भी ऐसे वर्ड दिखाई दे जाएं और उससे पहले फिलिंग द ब्लैंक्स दिया हुआ हो तो बिल्कुल आप आंखें बंद करके एन लगा दो। एन क्यों लगा दो, जैसे कि जैसे वर्ड होते हैं M A, M L A, ठीक है, एफ आई आर, या फिर हो जाएगा एक्स रे, एक्स रे, ऐसे वर्ड जो होते हैं ना इनसे पहले एन आता है। एन क्यों आता है मैं बताता हूँ। ये आर्टिकल बेस्ड हमारा क्वेश्चन है। एन का कहाँ यूज होता है, एन का यूज वहाँ होता है जहाँ पहले जिस वर्ड से पहले साउंड आती है ए, आ, ई या फिर ई, ए, आई, यानी जिन वर्ड से पहले इस तरह की साउंड आए उससे पहले हम एन आर्टिकल का यूज़ करते हैं। तो जैसे भी जितने भी हमारे ऐसे वर्ड होते हैं ना, जैसे एफ आई आर दिया हुआ है तो एफ आई आर को जब हम इसका वो देखेंगे एफ आई आर, तो एफ कैसे लिखा जाता है, एफ लिखा जाता है ए एफ। तो सबसे पहले वर्ड हमारी क्या साउंड आ रही है, ए की आ रही है, एफ ए एफ एफ। ऐसे अगर हम लिखेंगे एम एल ए, ठीक है, एम एल ए, तो क्या आ रही है, लिखेंगे एम ए एम एम, ठीक है। ऐसी एम ए लिखेंगे तो उसमें भी एम आ जाएगा। एक्सरे लिखेंगे, एक्सरे अगर लिखेंगे हम तो क्या आ जाएगा इसमें, एक्सरे लिखा जाएगा ए कैश एक्स, ठीक है। तो यहाँ भी ए की साउंड आ रही है। यानी इस तरह के जितने भी वर्ड होते हैं ना उनसे पहले क्या आता है, हमें एन आता है। तो क्या अगर यहाँ एन आएगा तो एक ही ऑप्शन हमारा ठीक है जिसमें एन दिया हुआ है, तो उससे पहले हमारा क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन ठीक हो जाएगा।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें कह रहा है select the most appropriate and synonym of the given word. हमें सिनोनिम बताना है जो हमारा वर्ड दिया हुआ है उसका। तो इसमें दिया हुआ है हमारा वर्ड रिनाउंड। ठीक है, तो रिनाउंड का क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है प्रख्यात, प्रख्यात या फिर प्रसिद्ध या विशिष्ट। क्या होता है इसका मतलब? प्रसिद्ध होता है, प्रसिद्ध। रिनाउंड का मतलब होता है प्रसिद्ध। अब हम अपने नेक्स्ट वर्ड के मीनिंग देख लेते हैं। फिक्सियस का मतलब होता है झूठा, काल्पनिक या फिर फर्जी। इलस्ट्रियस का मतलब होता है प्रसिद्ध, इसका मतलब ये होता है प्रसिद्ध। हमें सिनोनिम्स ही देखना था तो हमारा सिनोनिम्स तो ये हो गया। हम नेक्स्ट का भी वर्ड अपना मीनिंग देख लेते हैं। इनडेफिनेट का मतलब होता है अनिश्चित, अनरियल का मतलब होता है अवास्तविक। तो क्या हो जाएगा हमारा इसका सिनोनिम? इसका सिनोनिम हो जाएगा इलस्ट्रियस। नेक्स्ट है हमारा फोर्टीन क्वेश्चन, इसमें कह रहा है, ये भी सिनोनिम्स पूछ रहा है, हमें सिनोनिम्स बताना है जो हमारा वर्ड्स दिया हुआ है उसका वर्ड का। तो वर्ड है हमारा फ्रेश। फ्रेश का क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है ताज़ा या फिर नया। फ्रेश का मतलब होता है ताज़ा या फिर नया। तो इनके मीनिंग देख लेते हैं हम क्या क्या है। सबसे पहले दिया हुआ हमारा न्यू। न्यू का क्या मतलब होता है? नया। तो इसका सिनोनिम्स तो हमें मिल गया, सिनोनिम्स उसका हो जाएगा न्यू, फ्रेश का। अब जो हमारे वर्ड है उनका भी एक बार मीनिंग देख लेते हैं। स्टेल, स्टेल का मतलब होता है बदबूदार, बदबूदार। ऐसे ही देखेंगे डिकम्पोज्ड का मतलब होता है सड़ा हुआ, सड़ा हुआ या फिर अपघटित किया हुआ, सड़ा हुआ। डी डिकम्पोज्ड खाद होती है ना, वैसे ही डिकम्पोज्ड। और एनिक्सियस का मतलब होता है उत्सुक या फिर चिंतित, इसका मतलब होता है उत्सुक या चिंतित। तो हमारा इसका सिनोनिम्स हो जाएगा न्यू। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें कह रहा है ये fill in the blessed, fill in the blank based question है, अप्रोप्रिएट हमें फ्रेज बतानी है क्या आएगी यहाँ पे। तो क्वेश्चन है हमारा, he, he is difficult person, I can not fill in the blanks with the, with his behaviour. ठीक है, तो क्या होता है जो पुट अप विद होता है ना, पुट अप विद, ये तो देख के पता चल रहा है इसमें। पुट अप विद का मतलब होता है बर्दाश्त करना या फिर सहन करना, यानी बर्दाश्त करना, बर्दाश्त करना या फिर सहन करना, पुट अप विद का मतलब होता है। तो क्या आ जाएगा यहाँ पे, ये उसी की सेंस दे रहा है कि वह एक डिफिकल्ट पर्सन है, he is a difficult person, I can not put up with his behaviour, मैं उसके बिहेवियर को, उसके स्वभाव को बर्दाश्त नहीं कर सकता। तो क्या आ जाएगा यहाँ पे, पुट अप विद आ जाएगा। पुट अप विद का मतलब होता है बर्दाश्त करना या सहन करना है, ठीक, टॉलरेट, टॉलरेट करना। अब नेक्स्ट है हमारी कॉम्प्रहेंशन बेस्ड क्वेश्चन है। मैं आपको कॉम्प्रहेंशन दिखा देता हूँ किस तरह की कॉम्प्रहेंशन आई थी। ये कॉम्प्रहेंशन है, आप इसको एक बार पढ़ लेना, कॉम्प्रहेंशन को, वीडियो को पॉज करके पढ़ लेना इसे, जिससे कि आपको आसानी हो एक, एक गैस करने में किस तरह की कॉम्प्रहेंशन आ रही है, कैसे क्वेश्चन को मैनेज करना है, किस तरीके से नहीं करना है। ये हमारी कॉम्प्रहेंशन है, इस पर बेस्ड क्वेश्चन दिए हुए हैं पाँच। आप वीडियो को पॉज करके इसको आराम से पढ़ लेना और उसके क्वेश्चन देख लेना। ठीक है, तो ये हमारी कॉम्प्रहेंशन है। इसका ये फर्स्ट क्वेश्चन है, आ, इसका आंसर भी दिया हुआ है, देखना किस तरीके से क्या क्या आंसर है, इसी के बेस्ड आंसर है। नेक्स्ट हमारी कॉम्प्रहेंशन देख, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है इसका, और उसके बाद हमारा एटीन क्वेश्चन ये है थर्ड क्वेश्चन कॉम्प्रहेंशन का, और इसका नाइनटीन यानी फोर्थ क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है। फोर्थ क्वेश्चन हमारा इसका नाइनटीन क्वेश्चन ये है। उसके बाद हमारा लास्ट क्वेश्चन इस सेक्शन का, इस कॉम्प्रहेंशन का भी लास्ट क्वेश्चन हमारा ये है। फ्रेंड्स ये ट्वेंटी क्वेश्चन थे जो English सेक्शन में आए हुए थे, 24 जुलाई को हुए evening shift में पीजीटी पेपर जो हुआ था उसके। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, और आपने अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, जिससे कि नोटिस मिलता रहे कौन सी वीडियो अब हम डाल रहे हैं। तो हमारी नेक्स्ट वीडियो जो होगी वो इस वाले पेपर का जो जीएस सेक्शन है उसकी होगी। इस वाले पेपर की हमारी दो वीडियो ऑलरेडी बन चुकी हैं इससे पहले, यानी एक उसकी बन चुकी है हिंदी की और एक बन चुकी है हमारी रीजनिंग की, और ये हमारी थर्ड वीडियो थी जो जिसमें कवर किया गया था English का सेक्शन। तो हमारी जो नेक्स्ट वीडियो होगी वो जीएस की होगी और उसके बाद हम English की वीडियो डालेंगे। तो thanks friend, thanks a lot.